Hello everyone, welcome back to my channel और स्वागत है आप सभी का मेरे अपने चैनल में। तो अभी यहाँ पे देखिए सुबह का टाइम हो रहा है और मैं झाड़ू भी लेके आ गई हूँ बाहर और पानी थोड़ा सा गुनगुना पानी लेके आई हूँ। सुबह का टाइम हो रहा है, हवा भी बहुत अच्छे से आ रहा था, पूरा पूरा ठंडा ठंडा हवा आ रहा था और बहुत लेट से आज उठी हूँ मैं। मम्मी उठ के ना पूरा सारा काम की थी, जैसे कि चाय बनाना हो गया और पापा भी चाय भी पी चुके थे और फिर जाके मैं अभी उठी हूँ। करीब साढ़े छः ऐसे कुछ बज रहा था और फिर मैं उठी हूँ, नहीं तो साढ़े चार पाँच बजे के आसपास उठ जाती हूँ। तो अभी बस मैंने पानी थोड़ा सा पी लिया है और थोड़ी देर बैठी थी। उसके बाद अभी मैं यहाँ पे झाड़ू लगा रही हूँ, क्योंकि मम्मी तो घर पे जितना भी कमरा था सारा झाड़ू लगा दी थी और फिर बाद में चाय भी बना ली थी, घर पे सब चाय भी पी लिए थे। तो बस, और अभी यहाँ पे देखिए ये थोड़ा सा चूड़ा है, जो चूड़ा घर का है, मतलब पिसवाने ले गए थे ना, तो इसी तरह थोड़ा थोड़ा चूर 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 होके इसी तरह निकलता है, तो इसको पिसवाने के लिए ले गए थे। तो वही थोड़ा सा बहुत दिन हाँ बहुत दिन से थोड़ा सा बच गया था, तो देखे नहीं थे, मम्मी भी नहीं देखी थी और हम भी नहीं देखे थे, लेकिन आज झाड़ू लगा रही थी मम्मी और इसको देख ली थी। तो वही थोड़ा सा एक दो चींटी ऐसे लगे हुए थे, तो मम्मी फिर इसको ला के फिर छांट रही है। तो इसको छांटने के बाद आज मैं इसको पोहा नहीं बनाऊंगी, लेकिन कुछ और बनाना था, लेकिन आज तो टाइम भी नहीं मिला, इसी वजह से मैं नहीं बनाई हूँ। और यहाँ पे देखिए सब खा रहे हैं यहाँ पे। और उसके बाद यहाँ पे मैं जो हम लोग का बाथरूम है उसी के छत पे चढ़ी हुई हूँ, सीढ़ी से चढ़ी हूँ। सीढ़ी एक हम लोग के गांव पे बहुत लोग बनाते हैं, तो उसी सीढ़ी पे इसीलिए पूरा चढ़ा जाता है, कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कत नहीं होता है उससे, और पूरा सेफली मैं यहाँ पे चढ़ी हूँ। तो अभी यहाँ पे ना जो कंकोड़ है वही मम्मी बोल रही थी कि होगा तो तोड़ दो, एक दो होगा तो निकाल निकल जाएगा, तो फिर सब्जी बना लेंगे उसका मिक्स वाला। तो मैं ऊपर चढ़ी थी लेकिन उधर दिख नहीं रहा था। और पहली बात मम्मी भी ऊपर फिर से चढ़ गई थी, लेकिन मम्मी को भी नहीं मिला था, तो इसी वजह से फिर मम्मी उतर गई थी। और मैं यहाँ पे जो पूरी साग है ना वही तोड़ रही हूँ। तो यहाँ पे इतना ही मुझे मिला था, कंकोड़ तो नहीं मिला लेकिन ये मिला था, तो मैं इसी को ही तोड़ ली थी। और इसको ना अभी साफ़ करना है और आलू के साथ ही बनाएंगे, आलू के साथ ही मुझे अच्छा लगता है, घर पे भी आलू के साथ ही खाते हैं, तो इसी वजह से इसको आलू के साथ ही बनाएंगे। तो अभी यहाँ पे मैं इसको पहले ना छाँट लेती हूँ, क्योंकि मम्मी बार बार बोल रही थी, मम्मी गई हुई हैं, उनका थोड़ा सा बैंक का काम है ना, तो इसीलिए पापा लेके गए हैं। और अभी मम्मी नहीं थी घर पे, तो मम्मी बार बार जाते टाइम बोल रही थी कि अच्छे से छांट के पूरा ये करना, कीड़े कल परसों मैंने देखा हुआ था, तो मैं देखी थी कीड़ा मुझे सही नहीं लगता है, तो इसी वजह से सही से पूरा छांट के फिर बनाना, ऐसे करके मम्मी बोल रहे थे।
तो फिर मैं यहाँ पे पूरा एक एक करके फिर छाँटी हूँ और फिर अभी यहाँ पे कट कर रही हूँ। और ना एक भी कीड़ा अगर दिख जाए, मैं छाँटूँ तो ना मम्मी पहले पूछती हैं अच्छे से छाँटी हो ना, या कोई भी छाँटता है और बनाता है तो पहले पूछते हैं कि सही से छाँट के बनाओ, नहीं तो नहीं खाएँगे ऐसे करके। और मम्मी नहीं भी खाती हैं क्योंकि कोई भी मतलब छाँट के बनाता है तो उनको पसंद नहीं आता है, वो खुद छाँटती हैं तो खुद ही वो खाती हैं, उनको पसंद है उसी तरह, दूसरा कोई करता है तो नहीं। तो अभी मैं यहाँ पे आलू को ना मतलब आलू को भी छोटा छोटा करके कट कर ली हूँ, आलू एक ठो लेके। और बस अभी यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दी हूँ और थोड़ा सा मिर्च डाली हूँ, सरसों तो नहीं डालूँगी, साग है ये। तो बस उसके बाद थोड़ा सा लहसुन डाल के थोड़ी देर इसको अच्छे से भून लेती और फिर अभी यहाँ पे आलू डाल दी हूँ। आलू मैं इसलिए डालूँगी क्योंकि आलू पकने के लिए टाइम लगेगा। साग और आलू को एक ही साथ डालूँगी तो आलू बहुत लेट हो जाएगा और साग पूरा मेल्ट हो जाएगा। इसी वजह से मैंने पहले इसको डाला हुआ है और फिर इसको थोड़ी देर इसी तरह ढक दूँगी। तो अभी थोड़ी देर ये पक चुका है तो अभी फिर से इसको चला लूँगी और टमाटर मैंने कट करके रखा हुआ था तो वही डालूँगी। और थोड़ी ये पक चुका है तो अभी टमाटर डालूँगी और फिर थोड़ी देर टमाटर को भी ढक के रख दूँगी और थोड़ी देर फिर से इसको ढक दूँगी ताकि टमाटर अच्छे से मेल्ट हो जाए। और अभी बीच में यहाँ पे लाइट चली गई थी तो मैंने मोबाइल का कैमरा ऑन किया है और यहाँ पे बस पक चुका था ये टमाटर तो मैंने बस अच्छे से मिक्स कर दिया है। नमक तो पहले ही मैं डाल दी थी और बस सब्ज़ी को यहाँ पे साग डाल दूँगी और थोड़ी देर इसको अच्छे से चलाते रहना है, अच्छे से मिक्स कर लूँगी और बस ये रेडी हो जाएगा साग। इसको थोड़ी देर इसी तरह ही चलाते रहना है जब तक मतलब ऐसे पूरा छोटा मतलब कम हो जाता है थोड़ा सा। तो देखिए यहाँ पे साग पूरा अच्छे से पकने के बाद इस तरह होने लगा है। और आलू ना हम लोग हर एक चीज़ में आलू डाल दें क्योंकि आलू घर पे सबको मतलब भैया तो नहीं खाते हैं लेकिन सब लोग खाते हैं तो हर एक चीज़ में हम लोग आलू डालते हैं। तो देखिए यहाँ पे सब्ज़ी पूरा अच्छे से बन के रेडी हो गया है। नमक भी स्वाद अनुसार मैंने डाल दिया था और अच्छा लग रहा था। इसके बाद ना मैं फिर घर पे और भी दो तीन सब्ज़ी बनाई थी, लेकिन एक ही रेसिपी मैं शेयर की हूँ आज। खाना भी बन चुका था।
थोड़ा थोड़ा छींटा आने लगा है। उधर ये रहा सोलर, इसी को ले लेना था।
भीग गया है थोड़ा सा पानी में। तो फ्रेंड्स आज मैं जितना भी रोटी बना रही हूँ देखिए इस तरह फूल रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। मैं कभी रोटी बनाती हूँ ना तो फूलता नहीं है, आज मेरा पूरा फूल रहा है रोटी। इधर देखिए।
ये हो गया मेरा रोटी, पूरा फूल रहा है अच्छे से। आज पता नहीं कैसे बनाई हूँ, बहुत अच्छे से फूल रहा है। ये आ गया यहाँ, जल गया है थोड़ा सा पीछे से यहाँ ये, और अब जाएगा ये मैं दिखाती हूँ।
आज थोड़ा सा ही मैंने आटा गूंदा हुआ था मतलब थोड़ा सा गूंदी थी और उसको ना फिर बेल के फिर अभी सेक रही थी और दो तीन ऐसे बना चुकी थी और फिर ना सब फूलने लग रहा था रोटी पूरा अच्छे से। तो मैं सोची कि चलो एक थोड़ा सा क्लिप ले लेती हूँ क्योंकि कभी भी बनाती हूँ ना तो फूलता नहीं है, थोड़ा सा फूल के फिर इसी तरह हो जाता है। और मैं यहाँ पे ना कपड़ा, छोटा सा कपड़ा ली हूँ और उसी से ही थोड़ा सा रोटी को दबा रही हूँ पकने के लिए, क्योंकि कच्चा भी रह जाता है कभी कभार तो दबा रही हूँ थोड़ा सा तो पूरा अच्छे से फूलने भी लग रहा है उससे। और जब भी बनाती हूँ, जब भी बनाती हूँ ना, कोई फूलता है कोई नहीं फूलता है, क्योंकि हल्का सा थोड़ा सा फूलता है और फिर फट जाता है, तो फिर उसका जो हवा है वो निकल जाता है, तो फिर वो और नहीं फूल पाता है। तो इसी वजह से आज बहुत अच्छा लग रहा था, फूल रहा था पूरा अच्छे से, इसी वजह से।
फूल गया रोटी पूरा अच्छे से। हो गया ना, आज पूरा अच्छे से बन गया है। और यहाँ मैंने थोड़ा सा प्याज कट करके रखा हुआ है मशरूम बनाने के लिए। तो बस आज मेरा सारा रोटी फूला फूला बना है। ये वाला भी फूला है पूरा सारा, एक भी नहीं, पूरा सारा फूला हुआ बना है। बहुत अच्छा लग रहा है, मेरा सारा रोटी फूल के बना हुआ है आज। नहीं तो कभी भी बनाती हूँ ना तो फूलता नहीं है, इतना थोड़ा सा फूलता है फिर उसी तरह ही चिपक जाता है, नहीं फूलता है। आज पता नहीं कैसे फूल गया है, सारा मेरा फूला हुआ है आज रोटी, अच्छा लग रहा है मुझे। तो यहाँ पे खड़ी होके मैं खाना बना रही थी, ठीक है, यहाँ पे इस जगह पे। और इतना यहाँ पे यहाँ पे पूरा चींटी काट रहा है, मम्मी को भी काट रहा था बहुत, यहाँ पे यहाँ पे बहुत काट रहा था। हम लोग सोच रहे हैं कहाँ से, मतलब इधर उधर तो टच भी नहीं हुआ है और कहाँ से चींटी इतना आ रहा है, ऐसे सोच रहे थे। लेकिन उधर ऊपर यहाँ पे, यहाँ पे ना लाइन से जा रहा है और वही ऊपर से पूरा नीचे गिर रहा है। और कितना सारा काट चुका है, बाप रे। कब से हम सोच रहे हैं कहाँ से चींटी यहाँ इतना सारा आ रहा है, ऐसे सोच रहे हैं एक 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 करके। देखिए इतना ज़्यादा चींटी, बाप रे, दिख रहा है कि नहीं।
एक एक करके पूरा गिरे जा रहा है और काट रहे हैं सब। बहुत बहुत पचास या सौ भी हो चुके होंगे, इतना गिरा है। और एक यहाँ पे ये ये हो गया ये। यहाँ ना ये ऊपर से ही गिर रहा है, यहाँ से। यहाँ पे एक छेद है उधर उधर ही से गिर रहा है पूरा, काफ़ी टाइम से। कहाँ से चींटी आ रहा है ऐसे सोच रहे थे। बहुत चींटी, बहुत बहुत ही ज़्यादा। लाइफ में इतना साल हो गया है घर पे, कभी भी इतना ज़्यादा चींटी नहीं हुआ है जितना चींटी आज इस टाइम पे चल रहा है। और यहाँ पे और एक।